नरेंद्र मोदी दूसरे विश्व योगा दिवस पर चंडीगड में थे जहां अथा जन सेलाब उनके इस एतिहासिक दिन का गवाह बनना चाहता था मोदी ने भी एक मंजे हुए योगी की तरह योग किया तो वहीं इस मोके पर विश्व के नाम संदेश भी दिया मोदी ने योग के नाम पर होने वाले विवाद पर भी सवाल उठाया और कहा कि योग को किसी भी विवाद से ना जोडे जन सामान्य की भलाई के लिए और इहीं लोग की सेवा के लिए पर लोग की सेवा के लिए नहीं पर लोग के लिए संप्रदा है धर्मा है परंप्रा है गुरु महराज है बहुत कुछ है योग इह लोग के लिए स्वंता बढ़ाने के लिए है और इसलिए हम अपने आपको योग से जोड़े सब लोग अपने आपको योग को समर्पित नहीं कर सकते लेकिन खुद को जुड़ने के लिए योग से जुड़ना एक अत्य उत्तम मार्ग है मुझे भी स्वास है कि हम इस दिशा में आगे बढ़ेंगे नरेंद्र मोधी ने योगा को प्रोफेशन के तोर पर भी अपनाने को कहा और लोगों को बताया कि कैसे योग करोडों का व्यवसाय है आज योग विश्व में एक बहुत बढ़ा आर्थिक कारोबार भी बनता जा रहा है पूरे विश्व में एक बहुत बड़ा प्रोफेशन के रुपे विक्सित हो रहा है योग के ट्रेनर की बहुत बड़ी मांग पट रही हैं दुनिया में दुनिया के हर देश में मांग पट रही है नवजवानों के लिए रोजगार के अवसर उप्लक्त करनारी की सम्मावनाय हो रही है अर्बो खर्बो का कारोबार आज योग नाम की ववस्ता के साथ विक्सित होता जा रहा है दुनिया में कई देश ऐसे हैं कि जहां टीवी चैनल नर्यंद्र मोदी ने इस मौके पर दो नए अवाडों की भी घोशना की जो की अगले साल योगा के लिए दिये जाएंगे आज जब अंतराश्ची योगा अगा दूसरा वर्ष है भारत ने विश्व को अन्मोल विरासत दी है विश्व ने आज अपने अपने तरीके से उसको स्विकार किया है ऐसे समय भारत सरकार की तरफ से मैं आज दो एवार्ड गोशित करने जा रहा है अगले वर्ष जब 21 जून को आंतराश्ची योग दिवस मनाए जाएगा तब भारत की तरफ से यह दो एवार्ड के लिए चयन होगा उनको एवार्ड उसी समाहरों में दिया जाएगा एक आंतराश्ची यस्तर पर योग के लिए उत्तम काम हो रहा हो उनके लिए एवार्ड दूसरा भारत में हिंदुस्तान के भीत योग के लिए जो उत्तम काम होता होगा उनके लिए एवार्ड एक आंतर राश्ची योग एवार्ड एक राश्ची योग एवार्ड प्यक्ति समस्ता हर को इसमें जूड सकते हैं उसकी जो एक्सपर्ट कमिटी होगी वो उसके नियम बनाएगी उसके तौर तरीके बनाएगी जूरी तै करेगी लेकिन विश्व भर्वें जिस प्रकार से अनेक अनेक ग्लोबल एवर्ड की बहवाई होती है याद होती है उसका महत्वय माना जाता है हिंदुस्तान चाहता है कि भारत विश्व के लोग जो योग से जुड़े उनको संज्बानित करें हिंदुस्तान में जो योग के लिए काम कर दें हुझ lectures परंपरा हम आगे बढ़ाएं दीरे दीरे इसको राज्य और डिस्ट्रिक्टर कुई लिए हम ले जा सकते हैं तो उस दिशा में हम काम करने के लिए प्रयास कर रहे हैं मैं फिर एक बार पूरे विश्व का भारत किस्महान विरासत को सनमानित करने के लिए स्विकार करने के ल योग गुरुओं का अभार व्यक्ते करता हूं मैं योग के साथ समर्पित सभी पीडी के लोगों का अभार व्यक्ते करता हूं जिन्हों ने इस परंपरा को बनाये रखा है और आज भी पूरन समर्पर धाव से योग की परंपरा को आगे बढ़ा रहे हैं और जैसे मैंने क इसको हम एक नई ताकत दे नई उर्जा दे नई प्रिणा दे मैं सभी योग से सुड़े हुए आज इस चंडीगट की धर्ती पर मैं अभी बादल साब को पूछ रहा था कि इस परिशर का इसका इतना उत्तम उप्योग इसके पहले कभी हुआ है क्या मैं यहां बहुत पहले आया करता था मैं चंडीगट में रहता था तरी पांच साल में यहां रहा हूँ तो मैं भली बहां तिन चीजों का परिचित था तो जब चंडीगट में यह कारगम बनानी की बात आई मैंने कहा था कि इस से जगह अच्छा उत्तम को परिशर नहीं हो सक करके मन को बड़ी प्रसंता होती है और विश्वा पूरा जुड रहा है यह अपने आप एक गर्व की बात है मैं फिर एक बार इस महान परब्परा को प्रणाम करते हुए उजवल भविश्व की कामना करते हुए बहुत बहुत धनेवाद नरेंद्र मोधी को योग करते पूरे विश्व ने देखा और मोधी ने भी एक साधक के तोर पर योग किया नरेंद्र मोधी ने इस मोके पर योग को धार्मिक कर्मकान से ना जोड़ने की बात की सभी देश अपने-अपने समय की सुविधा से इस कारकम के साथ जुड़े हुए है उनाइटे नेशन द्वारा पूरे विश्व में आंतर राष्टिय योग दिवस मनाया जा रहा है भारत के अनुरोध पर गतवर्ष इसका प्रारंब हुआ 21 जून इसलिए पसंद की गई कि एक प्रकार से विश्व के बहुत बड़े हिस्से में आज का दिवस सबसे लंबा दिवस होता है और एक प्रकार से सूरिय से निकट नाते का ये परव होता है और उसे इधान में रखते हुए 21 जून को आंतराश्टिय योगा दिवस के रूप में पसंद किया गए पूरे विश्व का समर्थन मिला विक्सित देश हो विकासवान देश हो समाज के हर तपके का समर्थन मिला वैसे उनाइटे नेशन के द्वारा कई ऐसे आंतराश्टिय दिवस बनाए जाते हैं मैं सबका उलेख नहीं करता हूँ लेकिन शायद उनाइटे नेशन द्वारा मनाए गए इतने सारे दिवसों में कोई दिवस जनांदोलन बन गया हो विश्व के हर कोने में उसको समर्थन और स्विकृति प्राप्त होती हो शायद आंतराश्टिय योगा दिवस की बराबरी कोई और दिवस नहीं कर पा रहा है एक साल के भीतर भीतर आंतराश्टिय अनेक कारकम होते हैं यूएन के द्वारा वर्ल कैंसर डे होता है वर्ल हेल्थ डे होता है वर्ल मेंटल हेल्थ डे होता है वर्ल एज डे होता है अनेक और भी कई हेल्थ को लेकर के भी अनेक भीत दिवस यूएन के द्वारा मनाई जाते हैं लेकिन यही है जिसका सीधा समझ हेल्थ के तो साथ है सारीरिक, मानसिक, सामाजिक, तंदुरस्ति के साथ समझ है वो यह होगी आज इतने बड़े पैमाने पर जन सामान्य का अंदोलन बना है और मैं समझता हूँ कि यह हमारे पुरवजों ने हमें जो विरासत भी है इस विरासत की ताकत क्या है इस विरासत की पहचान क्या है इसका परिचे करवाते हैं कभी-कभी तो मैं कहता है योगासन एक प्रकार से जीवन अनुशासन का भी अधिश्ठान बन जाता है कभी-कभी लोग इसको समझने में उनकी छमता की कमी के कारण पूरी तरह समझ नहीं पाते हैं कभी-कभी लोगों को लगता है योगासे क्या मिलेगा ये पूरा विज्याम लेने पाने के लिए है ही नहीं योग क्या मिलेगा इसके लिए नहीं है योग मैं क्या छोड़ पाऊंगा मैं क्या दे पाऊंगा मैं किनकी चीजों से मुक्त हो पाऊंगा ये मुक्ति का मार्ग है पाने का मार्ग नहीं है सभी संप्रदाए धर्म भक्ति पुजापाथ वो इस बात पर बल देते हैं कि मृत्यू के बाद इह लोग से निकल करके जब परलोग में जाएंगे तो आपको क्या प्राप्त होगा कि अगर इस प्रकार से पुजा प्तदी करेंगे इश्वर की साधना अरादना करेंगे तो आपको परलोग में यह मिलेगा , योग की परलोग के लिए नहीं है मृत्यू के बाद क्या मिलेगा इसका रास्ता योग नहीं दिखाता है और इसलिए ये धार्मिक कर्मकान नहीं है योग इह लोग में तुम्हें मन को शांती कैसे मिलेगी सरीर को स्वस्तता कैसे मिलेगी समाज में एक सुत्रता कैसी बने रहेगी उसकी ताकत देता है यह परलोग का विज्ञान नहीं है इह इह लोग का विज्ञान है इसी जिनम में क्या मिलेगा उसी का भी ज्यान है और इसलिए योग के सबन में शरी, मान, बुद्धी, आत्मा ये सिंक्रोनाईज वे में काम करें इसकी एक ट्रेनिंग योग के द्वारा होती है हम अपनी तरफ देखें तो हमने देखा होगा कि हम चले या न चले हम स्फूर्तिले हो या आलसी हो ठके हुए हो या उर्जावान हो हमारा शरीर कुछ भी हो सकता धीला ढाला ऐसा ही चलो छोड़ो यार कहा जाएंगे वहां बैटो लेकिन मन मन कभी स्थीर नहीं रहता है वो तो चारों तरफ चकर मारता है यहां बैटे हो और आपके अम्रिज सरी याद आजा तो वहां चले जाएंगे आननपुर सहाब याद आएगा तो वहां चले जाएंगे कोई दोस्त याद आया तो उसके पास मन चला जाएगा मन अस्थीर होता है शरीर स्थीर होता है यह योग है जो हमें सिखाता है मन को स्थीर कैसे करना और स्थीर को गतिवान कैसे वरागा याने हमारी मुल्हुत प्रकुदी में परिवर्तन लाने का काम योगे के द्वारा होता है जिसे से मन की स्थिर्था की ट्रेनिंग हो और स्थीर को गतिसिल्था की ट्रेनिंग मिले और अगर यह बैलेंस हो जाता है तो जीमन में इश्वर्दत जो ये वे हमारा शरीर है वो हमारे सभी संकल्पों की पूर्ती के लिए उत्तम माध्धम बन सकता है और इस अर्थ मे योग आस्तिक के लिए भी है योग नास्तिक के लिए भी है